Friends, welcome again on my channel education tutorials. दोस्तों, पिछली कक्षा में हम लोगों ने यूपीटीईटी 2017 के बाल विज्ञान के एक से पंद्रह तक के क्वेश्चंस को सॉल्व किया था। इस कक्षा में हम लोग 16 से 30 तक के आए हुए क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, अगर ये वीडियोस आपको पसंद आती है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए देर न करते हुए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक बालक एक बालक जो साइकिल चलाना जानता है, एक कोई लड़का है जो कि साइकिल चलाना जानता है और मोटर बाइक चलाना सीख रहा है, मतलब उसका अधिगम जो है वो अंतरण हो रहा है, साइकिल चला रहा है और साइकिल चलाने के बाद वो सीधे मोटरसाइकिल चलाना सीख जाता है, सीख रहा है ना, चलाना जानता है और वो मोटर मोटर बाइक जो है वो या मोटरसाइकिल चलाना सीख रहा है। तो इस तरह के अंतरण को हम लोग क्षैतिज अंतरण नहीं कहते हैं। ठीक है, इस तरह का जो अंतरण होगा अधिगम का, उसको ऊर्ध्वगामी, मतलब इस तरह का अंतरण कहा जाता है, ऊर्ध्व अधिगम कहा जाता है। ठीक है, चलिए ये क्वेश्चन नंबर सत्रह आपका हो गया। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के पठार का कारण नहीं है। कल मैंने बताया था अधिगम का पठार क्या होता है। अधिगम का पठार एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें अधिगम जो होता है वो बिल्कुल खत्म हो जाता है। देखिए, अधिगम का पठार, पठार क्या होता है, ऊपर उठा हुआ जो भूमि होती है उसको पठार कहा जाता है। ये पठार जो होता है ना, अधिगम जब लर्निंग होती है तो उसके बाद एक स्थिति बालक की ऐसी आती है कि उस स्थिति में उसका अधिगम शून्य हो जाता है, मतलब वो बिल्कुल नहीं सीख सकता। ठीक है, इसका कारण कौन सा नहीं है। ये देखिए यूपी टीईटी 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है। प्रेरणा की सीमा बिल्कुल इफेक्ट करती है। अगर बच्चा प्रेरित है और उसके अंदर प्रेरणा की सीमा मतलब प्रेरणा खत्म हो जाती है तो उसके अंदर अधिगम में बाधाएं आ जाएंगी। ठीक है, और शारीरिक सीमा ये भी अफेक्ट करता है। ठीक है, शारीरिक सीमा भी अफेक्ट करती है। बच्चा सीख रहा है, उसकी मान लीजिए तबीयत खराब हो जाती है एकाएक, तो जाहिर सी बात है कि उसकी जो लर्निंग की प्रोसेस है वो धीमी पड़ जाएगी या शून्य हो सकती है। ठीक है, ज्ञान की सीमा, अगर किसी भी व्यक्ति के ज्ञान की सीमा है, वो किसी बच्चे को सिखा रहा है तो उसमें अधिगम का जो एक सीमा तक तो विकास होगा, उसके बाद फिर वो पठार बनने लगेगा, क्योंकि उसको उसके बाद आता ही नहीं है तो वो सिखाएगा ही क्या। ठीक है, तो ये तीन कारण जो है वो अधिगम के लिए, अधिगम के पठार के कारण है। लेकिन विद्यालय का जो असहयोग है ये अधिगम का पठार का कारण नहीं बन सकता है। ठीक है, विद्यालय का जो असहयोग है वो अधिगम में पठार का कारण नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 है आपका अधिगम। ये बेसिकली एक परिभाषा है, अधिगम अनुभव और प्रशिक्षण के परिणाम स्वरूप। अधिगम जो होता है वो क्या है, उसी को इंग्लिश में लर्निंग कहा जाता है, जिसको हम लोग लर्निंग कहते हैं ना, यही हिंदी में वर्ड अधिगम कहलाता है। अधिगम, अनुभव और प्रशिक्षण, दो चीज़ है। एक अनुभव होता है जो कि वक्त के साथ यानी टाइम टू टाइम बढ़ता रहता है, और प्रशिक्षण, प्रशिक्षण वो जो ट्रेनिंग होती है, के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन है। ठीक है, व्यवहार में परिवर्तन है। यह कथन किसके द्वारा दिया गया है? यह कथन गेट्स एवं अन्य के द्वारा दिया गया है। चलिए बताइए, एक परिभाषा मैं दे रहा हूं, इसको बताइए कि परिभाषा किसकी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट परिभाषा है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। यूपीटीईटी में परिभाषाएं पूछी जाती हैं, अच्छी अच्छी परिभाषाएं पूछी जाती हैं। उन्हीं परिभाषा में से एक परिभाषा बताइए, व्यवहार के कारण व्यवहार में आए कोई भी परिवर्तन को अधिगम कहा जाता है। परिभाषा एक बार फिर से सुनिए, व्यवहार के कारण व्यवहार में आए कोई भी परिवर्तन को अधिगम कहा जाता है। किसकी परिभाषा दी गई है? ये परिभाषा जो है, ये परिभाषा है आपकी जे पी गिलफोर्ड। क्या नाम है? जे पी गिलफोर्ड। क्या परिभाषा है? एक बार फिर से रिवाइंड कर लीजिए। परिभाषा है व्यवहार के कारण व्यवहार में आए कोई भी परिवर्तन को अधिगम कहा जाता है। यह परिभाषा है जेपी गिलफोर्ड की परिभाषा। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट परिभाषा है, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका, स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण माप करता है। देखिए ये जो स्टैनफोर्ड बिने थे, इन्होंने जो परीक्षण किया, ये परीक्षण किया था बुद्धि का, आईक्यू लेवल का। ठीक है, इसके बारे में मैं बता दे रहा हूँ। बेसिकली देखिए, ये बुद्धि मापने का जो सबसे पहला प्रयोग कि बुद्धि कितनी है किसकी, हम तो जानते हैं कि बच्चों में जो है बुद्धि का स्तर अलग-अलग होता है, किसी की बुद्धि ज़्यादा होती है, किसी की बुद्धि कम होती है, हम लोग सिर्फ इतना ही जानते हैं। इसके आगे भी इन्होंने खोजा, इन्होंने क्या खोजा कि अलग-अलग बुद्धि का स्तर क्या होता है, किस स्तर की। कल मैंने इसके बारे में आपको बताया था कि आईक्यू लेवल निकालने का सूत्र क्या बताया था मैंने, एक बार याद कर लीजिए क्या बताया था। पहले बताया था mental age, mental age upon real age यानी वास्तविक आयु, और गुणे में क्या था, सौ, हंड्रेड। ये परिभाषा थी आपकी, जिससे आप लोग क्या निकाल सकते हैं, जिससे आप लोग निकाल सकते हैं आ, मानसिक आयु। ठीक है, अब देखिए, स्टैनफोर्ड बिने जो थे, इन्होंने एक्चुअली इनका पूरा नाम था अल्फ्रेड, बुद्धि मापने का जो सबसे पहले प्रयोग किया अल्फ्रेड बिने और थियोडर साइमन ने 1905 में किया था। ठीक है, आईक्यू लेवल निकालने का सूत्र मैंने आप लोगों को बता दिया। ठीक है, इन्होंने जो प्रयोग किया था वो तीन से पंद्रह वर्ष तक की आयु के बालकों पर किया था। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए कि तीन से पंद्रह वर्ष तक की आयु के बालक क्या होते हैं। ये तीन वर्ष की आयु पूरी बाल्यावस्था हो गई और पंद्रह वर्ष की आयु किशोरावस्था हो गई। ठीक है, तो देखिए इन्होंने जो प्रयोग किया, सबसे पहले एक बात ध्यान लीजिएगा, इन्होंने सबसे पहले बुद्धि मापने का प्रयोग किया था 1905 में। कब किया था? 1905 में। ये बात ध्यान रखिएगा। इन्होंने तीन से पंद्रह वर्ष तक के बालकों का पर प्रयोग किया। ठीक है, मतलब पूरी किशोरावस्था से, पूर्व बाल्यावस्था से किशोरावस्था के बीच के व्यक्तियों में इन्होंने सबसे पहले प्रयोग किया था। ठीक, चलिए तो इसमें देखिए ऑप्शन जो हो जाएगा, स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण माप करता है किसकी? बुद्धि की। इन्होंने बुद्धि के बारे में सबसे पहले प्रयोग किया था। ठीक है, चलें अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया? अंतर्मुखी और बहिर्मुखी। अंतर्मुखी व्यक्तित्व क्या होता है जानते हैं? अंतर्मुखी व्यक्तित्व वो होता है जो जो खामोश रहता है, जिसके अंदर जो बातों को बहुत ज़्यादा बताता नहीं है, चुप रहता है। ठीक, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे आपने देखा होगा कि जो बहुत कम बोलते हैं, आता उनको सब है, शर्माते हैं या उनके अंदर अपने ही में खुश रहने की आदत पाई जाती है। लेकिन बहिर्मुखी व्यक्ति क्या होता है? बहिर्मुखी बात बात पे हंसेगा, बात बात पे हंसाएगा, ठीक है, हर बात कहेगा, ज़्यादा बोलेगा, ठीक है, ज़्यादा बोलेगा हर चीज़ को। ये परीक्षण जो था इन्होंने किसने किया था? युंग ने। मनोवैज्ञानिक युंग थे जिन्होंने सबसे पहले सबसे पहले अंतर्मुखी और बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया था। मनोवैज्ञानिक का मनोवैज्ञानिक का क्या नाम है? युंग। ठीक है, देखिए इसमें एक ऑप्शन दिया गया है, इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ऑप्शंस के बारे में भी थोड़ा बात कर लेते हैं। एक नाम आपने सुना होगा कि आलपोर्ट, नहीं सुना है तो जान लीजिए आलपोर्ट। ये ये इनकी जो परिभाषा है व्यक्तित्व से जुड़ी हुई परिभाषा, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट परिभाषा है। अगर ये यूपीटीटी में आई भी हुई है और आगे भी आने की बहुत ही संभावना है। ठीक है, इनकी परिभाषा मैं आपको बता दे रहा हूँ। इनकी परिभाषा क्या है सबसे पहले तो जान लीजिए। इन्होंने जो है आ, क्या कहते हैं, 1937 में, 1937 में, याद कर लीजिएगा, आलपोर्ट ने 1937 में व्यक्तित्व की परिभाषा दिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही बढ़िया परिभाषा दिया। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम आपको वही बातें बताते हैं जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से या तो आई हुई हैं या आने की प्रबलतम संभावना है। चलिए, परिभाषा क्या है? व्यक्तित्व, व्यक्तित्व, ये व्यक्तित्व है ना, व्यक्तित्व व्यक्ति के अंदर उन मनोशारीरिक गुणों का गत्यात्मक संगठन है। देखिए, इसमें कहा जाता है ना, गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ अनूठा समायोजन स्थापित करता है। ठीक है, एक बार फिर से परिभाषा देख लीजिए। ये परिभाषा किसके द्वारा दिया गया है? आलपोर्ट के द्वारा। कब दिया गया? 1937 में दिया गया। परिभाषा क्या है? व्यक्तित्व व्यक्ति के अंदर उन मनोशारीरिक गुणों का गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ अनूठा सामंजस्य स्थापित करता है, अनूठा समायोजन स्थापित करता है। ठीक है, ये परिभाषा मिस्टर आलपोर्ट के द्वारा दिया गया था। इसके बारे में, व्यक्तित्व के बारे में और जान लीजिए। एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है टीएटी परीक्षण। एक परीक्षण होता है जो कहा, जिसको कहा जाता है टीएटी परीक्षण। ठीक है, ये किसके नाप के लिए, किस चीज को मापा जाता है टीएटी परीक्षण के द्वारा? टीएटी परीक्षण के द्वारा व्यक्तित्व को नापा जाता है, नापा जाता है या मापा जाता है। ठीक है, ये आपका एग्जाम में आया भी हुआ है और आने की संभावना भी है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका, बच्चों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक क्या है? बच्चों के सामाजिक विकास को आर्थिक तत्व जो है इसमें बिल्कुल नहीं रोल करता है, शारीरिक तत्व भी नहीं रोल करता है। ठीक है, वंशानुगत नहीं, क्योंकि समाज की बात हो रही है ना, समाज की बात हो रही है तो समाज से ही जुड़ी हुई सामाजिक परिवेश जन्य तत्व। बिल्कुल, समाज कैसा है, बस सामाजिक विकास तभी होगा बच्चे का जबकि बच्चे का समाज अच्छा है। ठीक है, गंदे समाज में रहने वाला बच्चा जो है उसके ऊपर कितना भी उसको बचाएंगे लेकिन उसके ऊपर समाज का असर, बुरे बुरे समाज का बुरा प्रभाव उसके ऊपर आएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक विकास का प्रमुख नियम है? देखिए, एक चीज मैं बता दे रहा हूं, यहां पर दो तरीके का विकास होता है। एक है शारीरिक विकास, शारीरिक विकास होता है और आपका शारीरिक, बेसिकली ये शारीरिक वृद्धि होती है। वृद्धि क्या होती है? वृद्धि। देखिए, वृद्धि जो होती है वो एक वक्त तक होगी। ठीक है, वृद्धि जो होती है वो एक निश्चित समय तक होती है, वृद्धि याद करिएगा। लेकिन विकास जो होता है वो जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। मतलब बच्चा बच्चा जब पैदा होता है उस पहले दिन से लेकर के जिस दिन तक उसकी मृत्यु, बूढ़े हो जाने पर जब उसकी मृत्यु हो जाती है, उस दिन तक उसका विकास चलता रहता है। तो वृद्धि एक निश्चित समय तक होती है, जबकि विकास अनवरत रूप से चलने वाली प्रक्रिया है। ठीक है, इतना जान लीजिए पहले। निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक विकास का प्रमुख नियम है? मैंने बताया नहीं क्या है? द्रुतगामी विकास का नियम। मतलब विकास कैसा होता है? बहुत तेज होता है, द्रुतगामी ना, तेज चलने वाला विकास का नियम ये है। मानसिक विकास से भिन्न विकास, ये सब नहीं है। अनियमित विकास का नियम, ये भी कोई नियम नहीं है। अनियमित विकास नहीं होता है, अनियमित वृद्धि तो हो सकती है, विकास नहीं हो सकता। द्रुतगामी ये हमेशा चलता रहता है। ठीक है, इस तरीके से यह ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? विकास का सिद्धांत नहीं है। ठीक है, निरंतर विकास का सिद्धांत मैंने बताया अभी आप लोगों को कि विकास जो होता है वो निरंतर होता रहता है, तो ये तो विकास का सिद्धांत हो गया। परस्पर संबंध चीज़ों में आपस में रिलेट भी करता है। समान प्रतिमान का सिद्धांत, ये भी आपका विकास का सिद्धांत है। लेकिन अनुकूलित अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, ये सिद्धांत विकास का सिद्धांत नहीं है। कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि ये सिद्धांत किस चीज़ से रिलेट करता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका, विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएँ, नवीन विशेषताएँ और नवीन योग्यताएँ प्रकट होती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट परिभाषा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। अगर आप किताब खोलेंगे बाल विकास की और विकास चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें पहली ही दूसरी परिभाषा आपको ये मिल जाएगी। विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएँ, नवीन योग्यताएँ प्रकट होती हैं। अगर आप वैसे भी देखें तो विकास में नवीन विशेषताएँ प्रकट होती हैं। ये परिभाषा किसने दिया है? ये परिभाषा हरलॉक ने दिया है। किसने दिया है? हरलॉक ने। अगला क्वेश्चन देखिए, छब्बीसवां क्वेश्चन है कि मूल प्रवृत्तियों, मूल प्रवृत्तियों का चौदह प्रकार, ठीक है, याद कर लीजिएगा। ये वर्गीकरण जो है, मूल प्रवृत्तियाँ कौन-कौन सी, मनुष्य के अंदर जितनी प्रवृत्तियाँ होती हैं उसको उन्होंने काउंट किया। किसने चौदह प्रवृत्तियाँ बताई? मैकडूगल ने। किसने बताई? याद कर लीजिए नाम, मैकडूगल ने। मैकडूगल ने कितनी प्रवृत्तियाँ बताई? चौदह प्रवृत्ति बताई। किसी भी व्यक्ति में चौदह प्रवृत्ति बताने वाला मनोवैज्ञानिक मैकडूगल था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन है आपका सत्ताईसवां क्वेश्चन, दूस, किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर, एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है। ठीक है, अवधान है। ये कथन किसका है? ये कथन है आपका डम्बिल का। डम्बिल। इस परिभाषाओं को आपको याद करने का तरीका ये होता है कि आप इसको एक जगह पर लिख लीजिए और रोज़ एक दो बार देख लीजिए। परिभाषा के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि परिभाषा वर्ड बाय वर्ड होती है, परिभाषा में कोई अपनी चीज़ें नहीं जोड़ी जा सकती हैं। ठीक है, तो आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, वैसे ही याद कर लीजिएगा, वैसे ही याद करिएगा, बल्कि देखते रहिए, देखने से खुद ब खुद याद हो जाएगा। एक बार फिर से देख लीजिए, दूसरे वस्तुओं की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है, किसने दिया? डम्बिल ने। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका सीखने का प्रमुख नियम। मैंने बताया था कल, सीखने का नियम किसने दिया था? थार्नडाइक ने। कौन कौन सा? थार्नडाइक कहाँ के वैज्ञानिक थे? अमेरिका के वैज्ञानिक थे। कौन कौन से नियम थे? तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम। तत्परता, अभ्यास, प्रभाव, किसने? थार्नडाइक ने। ठीक है, अब देखिए ऑप्शन में जो दिया गया है आपका तत्, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का नियम नहीं है? तत्परता का नियम है, मैंने बताया। अभ्यास का नियम है, बिल्कुल है। प्रभाव का नियम है, जो चौथा बचा उसी को आप कर लीजिए। ठीक है, ये नियम सीखने का नहीं है। तो इस तरीके से आपका अट्ठाईसवां क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। थार्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया था? ऑप्शन में लिख, आप जो है कमेंट्स बॉक्स में लिख के बताइएगा। ठीक है, बहुत ही कॉमन है, कल मैंने बताया था थार्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया था, स्किनर ने किस पर प्रयोग किया था, ठीक है, पावलोव ने किस पर प्रयोग किया था। इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी क्वेश्चन, 12 से 16 वर्ष के बच्चों के लिए हिंदी में डॉक्टर एस जलोटा ने कौन सा परीक्षण किया था? ये भी आपके मानसिक योग्यता परीक्षण से जुड़े हुए थे। ठीक है, साधारण मानसिक योग्यता परीक्षण करने वाले कौन थे? 12 से 16 तक के बच्चों को, 12 से 16 वर्ष तक के बच्चों का डॉक्टर एस जलोटा थे। ठीक है, क्या नाम था? Doctor S Jalota. अगले अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी, द्विकारक सिद्धांत। कल याद करिए मैंने आपको एक बताया था बुद्धि का एक कारक सिद्धांत, क्या बताया था उसमें हमने? याद करिए, बिने ना, बिने एवं टर्मन, पूरा नाम था बिने एवं टर्मन, दो लोग थे एक्चुअली ये। ठीक है, अब यहाँ पे द्विकारक सिद्धांत कहा है, क्या नाम है इनका? ऑप्शन में थार्नडाइक नहीं है। ठीक है, अब अभी बताइएगा इसके बारे में भी थोड़ा। द्विकारक सिद्धांत देने वाले कौन थे आपके? स्पीयरमैन। त्रिकारक सिद्धांत स्पीयरमैन। देखिए द्विकारक भी स्पीयरमैन, त्रिकारक भी स्पीयरमैन। ठीक है, द्विकारक भी स्पीयरमैन, त्रिकारक भी स्पीयरमैन।
देने वाले थे। बहुकारक सिद्धांत कौन दिया था? थार्नडाइक ने दिया था। बुद्धि से रिलेट करते थे ना, बुद्धि के बारे में इन्होंने बताया था, सिद्धांत दिया था कि बुद्धि जो होती है वो बहु, बहुत सारे कारकों से मिलकर बनी हुई होती है। समूह कारक की सिद्धांत बताइए इसके बारे में, समूह कारक सिद्धांत किसने दिया था? क्या नाम है? समूह कारक। देखिए वो बहुकारक था, ये समूह कारक है, कंफ्यूज ना होइएगा, ये बहुकारक थे थार्नडाइक, ठीक है, और ये समूह कारक, इसके ये इस, इस इसको किसने दिया था? थर्स्टन ने। क्या नाम था? थर्स्टन ने, याद कर लीजिएगा। एक कारक सिद्धांत बिने एवं टर्मन ने, बहुकारक सिद्धांत थार्नडाइक ने, द्विकारक सिद्धांत स्पीयरमैन ने, त्रिकारक सिद्धांत स्पीयरमैन ने। इस तरीके से दोस्तों 30 क्वेश्चन तक मैंने कंप्लीट करा दिए आपको सन 2017 यूपीटीईटी के। अगर आपको वीडियो पसंद आता है, मैं फिर से कहता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर लीजिएगा। अगर आप लोग इसको अलग से पढ़ना चाहते हैं, बुद्धि पढ़ना चाहते हैं, या आप व्यक्तित्व पढ़ना चाहते हैं, या और किसी चीज़ के बारे में पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, तो आप बताइएगा, हम उसका अलग से एक वीडियोस बना देंगे, अलग-अलग तरीके से बुद्धि का, विकास का, ना, तमाम चीज़ों का। ठीक है दोस्तों।